दोस्तों आप लोगों को नॉलेज तो हो ही गई होगी कि TVS वालों ने अपनी apache RTR 160 4V में जो चेंज किया है वो काफ़ी अच्छा चेंज आपको मिला है कि एक नया एग्जॉस्ट दिया गया है, प्लस बाइक में आपको एक नया कलर ऑप्शन भी दिया गया है जो कि वाइट कलर ऑप्शन के नाम से जाना जाता है। सो दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को यही मैं वाइट कलर दिखाने वाला हूँ। जी दोस्तों वाइट कलर ही मैं आपको दिखाऊंगा, प्लस इसके बारे में कंप्लीट बात भी करेंगे, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इसे खरीद सकते हैं, प्लस मेजर क्या क्या चेंजेस किया गया है, और मैं आप लोगों का जो नया एग्जॉस्ट है उसका एग्जॉस्ट का साउंड भी जो है इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं नई TVS Apache RTR 160 4V के बारे में। सो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। देखिए मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, ये जो वेरिएंट है ये आप लोगों को स्पेशल एडिशन जो वेरिएंट है वो आप लोगों को यहाँ पे TVS की तरफ से देखने को मिला है। तो इसमें आपको सारे फीचर्स मिलेंगे, इवन आपको ये मोबाइल कनेक्टिविटी और डुअल डिस्क, प्लस इसमें आप लोगों को नया कलर ऑप्शन और जो एग्जॉस्ट नया वाला वो भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो ये स्पेशल एडिशन भी है और आपको बता दूँ ये टॉप वेरिएंट भी आपको इसमें देखने को मिलता है। बात कर लें इसके प्राइस के बारे में दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा ये एक्स रूम प्राइस अराउंड 1,30,000, 1,30,000 रुपये के आसपास की आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लें दोस्तों इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो मैं आपको क्लियर कर दूं हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के RTO and insurance charges में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आपको बता रहा हूँ 1,56,000, 1,56,000 रुपये के आसपास की आपको ये ऑन रोड प्राइस जो है वो देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या ऑन रोड प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, आप लोग देख पा रहे हैं कि इसमें आप लोगों को जो नया वाला एग्जॉस्ट है वो देखने को मिला। हालांकि शुरू में आप लोगों ने एग्जॉस्ट नोट तो सुन ही लिया होगा। बाकी दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि एग्जॉस्ट का जो लुक है तो आपको थोड़ा नया देखने को मिला। हालांकि मैं एक पुरानी वाली से जो कंपेरिजन वीडियो वो भी आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। तो ये मेजर जो अपडेट है आपको बाइक में मिला है। बाकी ये कलर ऑप्शन आप लोगों ने देख ही लिया कि ये नया कलर ऑप्शन जो नया ग्राफिक है वो इनकी तरफ से दिया गया है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और एक्चुअल में दोस्तों व्हाइट में नहीं ये काफ़ी अच्छी लग रही है, जो कि पुराने वाली RTR 200 आती थी, कुछ विश टाइप का जो लुक है आपको इसमें देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं इसके रिव्यू के बारे में। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में।
दोस्तों RTR 160 4V में इंजन टाइप में 159.7 cc का oil cool single cylinder 4 stroke जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। ध्यान रखिए ये 4V engine है, जैसे इसका नाम ही है RTR 160 4V, इसमें 2V भी आती है बट ये 4V variant है। बात करें इसके पावर के बारे में दोस्तों, मैक्सिमम पावर में इस बाइक में अराउंड आपको 17.63 के आसपास की PS power आती है, जो कि 9250 RPM में पावर जनरेट करती है। एंड मैक्सिमम टॉर्क में 14.73 का न्यूटन मीटर टॉर्क है, जो कि 7250 RPM में पावर जनरेट करती है। It means आप लोग देख पा रहे हैं कि बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों आप बजाज की पल्सर N160 या फिर NS 160 या फिर सुजुकी जिक्सर SF या फिर यामाहा की FZ किसी से भी अगर कंपेयर करते हैं तो RTR जो आपको सबसे ज़्यादा पावर जो है, मतलब पावर जो प्रोड्यूस करके देती है, तो परफॉर्मेंस के मामले में ये बाइक सबसे पावरफुल बाइक है, ये चीज़ हमें माननी पड़ेगी। कूलिंग सिस्टम में इस बाइक में ऑयल कूल इंजन मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड फ्यूल सिस्टम में बाइक में आपको FI आता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। इस बाइक की नंबर ऑफ 1 सिलेंडर में डिजाइन किया गया है, साथ में बाइक में 4 वॉल्व है, साथ में 5 गियर आपको बाइक में मिलेंगे। एंड क्लच में आपको बाइक में नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो इस बाइक में आपको देखने को मिल जाता है। सो तो दोस्तों ये बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन, जैसे आप लोग ने देखा कि बाइक में आपको काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी अच्छा सा जो इंजन है वो देखने को मिल रहा है। और नो डाउट बाइक की जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको काफ़ी अच्छी जो है देखने को मिल जाएगी। तो ये था दोस्तों इस बाइक का इंजन। बाकी जो भाई अपना इस बाइक को राइड कर रहा है उनको ये कैसी लगती है भाई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के माइलेज प्लस परफॉर्मेंस के बारे में। माइलेज में ये भी ये बाइक बहुत अच्छी है। ये बाइक आपको अराउंड 40 to 45, 40 से 45 के आसपास का जो माइलेज है इजीली आपको निकाल कर देगी, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा माइलेज है। 0 to 100 में इस बाइक को लगभग 15 सेकंड के आसपास के लगते हैं, depending on your weight. Plus top speed इस बाइक की 115 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के फ्रंट में। सबसे पहले देख पा रहे हैं दोस्तों इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन। बाइक में आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक फॉक्स देखने को मिलते हैं, बट बहुत अच्छे सस्पेंशन है वो, ये मत समझना चाहिए कि बेहतर नहीं है, काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। साथ में बात करें फ्रंट टायर साइज के बारे में तो फ्रंट में आपको बाइक में 90 90 90 90 का जो टायर है वो फ्रंट में यूज किया गया है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में आपको बताना चाहूंगा दोस्तों इस बाइक में आप लोगों के स्पेशल फीचर में सिंगल चैनल एंटीलॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। ये ABS है जो कि सिंगल चैनल ABS आपको बाइक में मिलेगा, जो कि सुपर मोटो मोड भी कहा जाता है। बात करें प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में आपको बाइक में 270 mm की जो प्लेट है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के लाइटिंग्स के बारे में, जो कि ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ठीक दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं लाइटिंग में आप लोगों को सबसे पहले बहुत ही बेहतरीन वाली बीच में LED जो DRL light है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। मेन लाइट के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो इस बाइक में आप लोगों को मेन लाइट में फुली LED setup में जो लाइट है वो देखने को मिलेगा, जो कि मैं बजाज वालों से हमेशा कहता हूं कि भैया TVS वालों से थोड़ा सीखो, कितनी बेहतरीन लाइट ये लोग दे दे और आप लोग अभी तक हेलोजन में काम कर रहे हैं, तो ये तो माननी पड़ेगी लाइट बाइक की बहुत ज़्यादा आपको अच्छी मिलती है। टर्न सिग्नल लैम्प जो है वो भी आप लोगों को इसमें बल्ब देखने को मिलता है, ये भी ये लोगों को अब LED दे देनी चाहिए। अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक की रियर की तरफ। रियर की टेल लाइट में बाइक में आपको LED tail light देखने को मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। प्लस रियर में आपको बाइक में 200 mm के आसपास की जो डिस्क प्लेट है वो आपको देखने को मिलेगी। प्लस बात करें रियर टायर साइज़ के बारे में तो 130/70 130/70 का जो टायर साइज़ है वो आपको रियर में देखने को मिल जाएगा। बात करें रियर सस्पेंशन के बारे में तो रियर में आपको बाइक में मोनोशॉक जो सस्पेंशन है वहाँ इस बाइक में आपको मिलेंगे। चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में। तो रेड अपनी व्हाइट वाली जो यार इसमें ना स्पीडोमीटर कनेक्ट नहीं था तो मैं आपको रेड वाली का दिखा देता हूँ, ऑब्वियस सी बात है सेम है। सबसे पहले की देख लीजिए, कुछ इस टाइप की की आपको बाइक में मिलेगी। स्पीडोमीटर देख पा रहे हैं दोस्तों, बाइक में आप लोगों को फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं। ठीक है, फीचर्स के मामले में ये बहुत तगड़ी बाइक है। इसमें आपको speedometer, tachometer, trip meter, odometer, clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, ये सारे फीचर्स आपको बाइक में मिलेंगे। मोबाइल कनेक्टिविटी भी आपको इसमें मिलती है, ध्यान रखिए इस वेरिएंट में। और आपको एक बात बता दूं दोस्तों, इस वाली बाइक में आप लोगों को राइडिंग मोड्स भी मिलते हैं। ठीक है, नंबर ऑफ 3 मोड्स आपको मिलेंगे इसमें, रेन, अर्बन एंड स्पोर्ट्स, जो कि राइट हैंड साइड में मतलब राइडिंग मोड्स का स्विच दिया है, जिससे आप इसके स्पीडोमीटर में राइडिंग मोड चेंज कर सकते हैं। तो देखो यार फीचर्स के मामले में ये तो भाई बहुत गाड़ियों से आगे है। इवन मेरी 390 ड्यूक में इतने फीचर नहीं है मतलब राइडिंग मोड्स वाले जितने आपको मिलेंगे, तो ये मानना पड़ेगा। स्विचेस में लेफ्ट हैंड साइड में pass switch, low beam, high beam, turn signal app, horn and info का स्विच है। राइट हैंड साइड में इंजन किल स्विच, सेल्फ का स्विच प्लस राइडिंग मोड्स का जो स्विच है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों इस बाइक के डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो 2035 mm की है। बाइक की जो ओवरऑल विड्थ है वो 790 mm की है। बाइक की जो ओवरऑल हाइट है अराउंड 1050 mm की है। ग्राउंड क्लियरेंस है अराउंड 180 mm की। ठीक है, बाइक की जो सीट हाइट है दोस्तों वो 800 mm की। आपकी हाइट अराउंड अगर 5.4 है उससे ऊपर है तो आप इसे कंफर्टेबल राइड कर सकते हो। कर्व वेट है 145 kg का। फ्यूल टैंक कैपेसिटी 12 लीटर की, 12 लीटर जो पेट्रोल है एक बार में आप इस बाइक में फ्यूल करा सकते हो। सो ये था दोस्तों brand new TVS Apache RTR 160 4V के नए व्हाइट कलर का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये बाइक कैसी लगती है, कैसी रहती लगती है। और मेरे हिसाब से दोस्तों one of the best bike है ये, हमेशा रहेगी, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। बाकी आप भी बताइएगा कि आपको ये कैसी लगती है। सो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को ये छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी, कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।